Hello friends, आज हम Valves को डिस्कस करेंगे जो I.C. Engine में यूज़ होते हैं। ये कितने प्रकार के होते हैं, इनका क्या फंक्शन होता है और यह किस मटेरियल के बनाए जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं वाल्व क्या होता है। तो वाल्व एक हमारी डिवाइस होती है जो कि यूज़ करी जाती है हमारे पैसेज को ओपन करने के लिए। ये हमारा पैसेज है, इस पैसेज के थ्रू मेरा इनलेट वाल्व ओपन होता है तो हमारा फ्रेश चार्ज इन होता है और यह पैसेज हमारा इस एग्जॉस्ट वाल्व के थ्रू हमारी बर्न्ड गैसेस को बाहर निकालने में यूज़ किया जाता है। यह दो प्रकार के होते हैं वाल्व हमारे, पहला है हमारा इनलेट वाल्व और दूसरा हमारा एग्जॉस्ट वाल्व। इनलेट वाल्व का प्रयोग हमारा पेट्रोल इंजन के केस में हमारे चार्ज को इन करने में किया जाता है और यह चार्ज हमारा फ्यूल और एयर का मिक्सचर होता है जो कार्बोरेटर की सहायता से हमारे इस पैसेज से इन किया जाता है। डीजल इंजन के केस में यही वाल्व हमारा फ्रेश एयर को इन करता है और इसको हाईली कंप्रेस करके हम डीजल को एटोमाइज फॉर्म में इंजेक्टर के थ्रू इंजेक्ट करते हैं। अब हम बात करते हैं एग्जॉस्ट वाल्व की। इस एग्जॉस्ट वाल्व का काम हमारे यहाँ पे जो कंबशन होता है उससे जो हमारी बर्न्ड गैस प्रोड्यूस होती हैं उनको बाहर निकालना होता है इस पैसेज के थ्रू। इस तरह हम इन वाल्व का प्रयोग इन पैसेज को ओपन और क्लोज करने के लिए करते हैं। यहाँ पे जानने वाली बात यह है कि हमारे जो फोर स्ट्रोक इंजन होते हैं उनके अंदर हम Valves यूज़ करते हैं, यानी फोर स्ट्रोक्स के अंदर ही हमारे इनलेट वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व आते हैं। यही सिनेरियो हमारे जो टू स्ट्रोक इंजन होते हैं उसमें नहीं होते, क्योंकि टू स्ट्रोक इंजन में हमारे Valves की जगह पोर्ट्स होते हैं। इन पोर्ट्स को हम अपने मूविंग पिस्टन के थ्रू ओपन और क्लोज करते हैं। आइए अब हम थोड़ा इसके मटेरियल को डिस्कस करते हैं कि यह हमारे Valves किस मटेरियल के बनाए जाते हैं। इसको डिस्कस करने से पहले हम यहाँ समझते हैं कि ये जो Valves होते हैं ये हमारे इस कंबशन चैम्बर में होने वाले कंप्रेशन को, जिसमें हम चार्ज को कंप्रेस करते हैं, साथ में हमारा जब फायर होता है स्पार्क प्लग के थ्रू तो उससे जो हमारा एक्सपेंशन प्रोसेस होता है जिससे हमें पावर मिलती है, उसमें होने वाले हाई प्रेशर और टेम्परेचर को बियर करते हैं। इसका मतलब यह दोनों वाल्व हमारे हाई टेम्परेचर को और हाई प्रेशर को बियर करते हैं। अब हम इसके हम कोशिश करेंगे इसको उस मटेरियल को बनाने के लिए जो कि इस हाई टेम्परेचर को और इस हाई प्रेशर को बियर कर सके। तो चलिए हम पहले इनलेट वाल्व को समझते हैं कि हमारा इनलेट वाल्व किस मटेरियल का बनाया जाता है। देखिए हमारा इनलेट वाल्व निकेल और क्रोमियम का एलॉय से बनाया जाता है, यानी ये हमारा एलॉय स्टील होता है जिसके अंदर हमारा निकेल और क्रोमियम ऐड होते हैं। निकेल का काम हमारा किसी भी मटेरियल में उसकी कोरोसिव पावर को बढ़ाना होता है ताकि उसे जंग लगने से बचाया जा सके। साथ के साथ यह हमारे इस इनलेट वाल्व को स्ट्रॉन्ग भी बनाता है और इसे हाई टेम्परेचर बियर करने के भी यूज़फुल बनाता है। यहाँ पे हमारा इनलेट वाल्व जो होता है वो generally 250 degree centigrade about temperature को बियर करता है। अब हम बात करते हैं एग्जॉस्ट वाल्व की। देखिए एग्जॉस्ट वाल्व जैसा कि हमने डिस्कस किया, यहाँ पे जो बर्न्ड गैसेस होती हैं उसको इस पैसेज के थ्रू बाहर निकालता है टू एटमॉस्फेयर। अब हम एग्जॉस्ट वाल्व को उस मटेरियल का बनाते हैं जिस मटेरियल में यह ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर को बियर करे, क्योंकि यहाँ पे होने वाला हमारा टेम्परेचर रेंज 750 डिग्री सेंटीग्रेड होती है, जो कि हमारे इनलेट वाल्व से लगभग लगभग तीन गुना होती है। तो ये हमारा ज़्यादा टेम्परेचर को बियर करता है, ये हमारा कम कम टेम्परेचर को बियर करता है। ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि दोनों के दोनों हमारे सेम पोजीशन पे है, सेम हमारे कंप्रेशन को बियर कर रहे हैं, सेम हमारे पावर स्ट्रोक को बियर कर रहे हैं। तो ऐसा डिफरेंस क्यों है कि जो इनलेट वाल्व का टेम्परेचर है वो हमारा 275 डिग्री अप्रॉक्स होता है, जबकि हमारा एग्जॉस्ट वाल्व का टेम्परेचर उसके तीन गुना लगभग 750 डिग्री होता है। तो देखिए उसका रीज़न ये होता है कि हमारा जो इनलेट वाल्व होता है, जब हमारा सक्शन स्ट्रोक होता है, सक्शन स्ट्रोक में हमारा जब चार्ज, जो फ्रेश चार्ज इन करता है, तो ये फ्रेश चार्ज जब इन करता है तो ये अपने साथ कुछ कूलिंग लाता है, यानी ये नेचर में कैसा होता है, ये थोड़ा ठंडा होता है। तो यह ठंडा जब इस वॉल से टकराता है तब इसको अपनी हीट दे देता है, जिस कारण यह थोड़ा कूल हो जाता है। जबकि हम बात करते हैं एग्जॉस्ट गैस की, एग्जॉस्ट गैस में क्या होता है, जब एग्जॉस्ट वाल्व ओपन होता है तब हमारी बर्न्ड गैसेस बाहर की तरफ भागती हैं। ये हमारी जो बर्न्ड गैसेस हैं यह ऑलरेडी हाई टेम्परेचर में होती हैं, तो रेदर देन इसको ठंडा करने के यह इसे और गर्म कर जाती है। यही रीज़न होता है जिसके कारण हमारा एग्जॉस्ट वाल्व थोड़ा ज़्यादा टेम्परेचर का होता है। इसे बनाने के लिए हम एक स्पेशल एलॉय जिसे हम सिल्क्रोम स्टील कहते हैं यूज़ करते हैं। देखिए सिल्क्रोम स्टील हमारा, आप देखेंगे सिल मतलब सिलिकॉन और क्रोम मतलब क्रोमियम, यानी हमारा ये वह स्टील है जिसमें हमारा सिलिकॉन और क्रोमियम ऐड होता है। यह दोनों सिलिकॉन और क्रोमियम इसलिए ऐड किए जाते हैं क्योंकि यह हमारे हाई टेम्परेचर को बियर कर सके, साथ के साथ इसके अंदर हमारा हाई रेसिस्टेंस टू हीट भी डेवलप हो। अब हम बात करते हैं इसके टाइप्स की। यह Valves कितने टाइप्स के होते हैं? यह वाल्व हमारे मेनली तीन टाइप के होते हैं, जिनका नाम क्रमशः poppet valve, इसी poppet valve को हम mushroom valve भी कहते हैं, जैसा कि आपको नीचे डायग्राम में दिख रहा होगा। दूसरे टाइप का वाल्व हमारा स्लीव वाल्व है और तीसरा हमारा रोटरी वाल्व है। अब हम स्लीव वाल्व और रोटरी वाल्व का यूज़ नहीं करते, इसलिए इस लेक्चर में हम केवल poppet valve या mushroom valve को ही डिस्कस करते हैं। देखिए, यह मेरा poppet valve है और यह मेरा mushroom valve है। अब हम इसके थोड़े पार्ट्स को समझते हैं कि इसमें किस पार्ट का क्या नाम है। तो यह देखेंगे, सबसे टॉप पे हमारा हेड होता है, जो सबसे बड़ा भाग होता है, इसको हम हेड कहते हैं, चाहे ये mushroom valve हो चाहे poppet valve हो। इसके नीचे हमारा ये जो पोर्शन है ये हमारा फेस कहलाता है। ये दोनों जगह पे आप देख सकते हैं। इसके नीचे जो इसमें मेन डिफरेंस है हमारे poppet valve और mushroom valve में, वो ये है कि इसका एंगल, जिस जिस एंगल पे ये हमारी सीट पर बैठा होता है। यह देखिए, poppet valve के केस में ये हमारा 30 डिग्री से स्टार्ट होता है और 45 डिग्री तक चलता है। सेम यही हमारा मशरूम केस में 45 डिग्री होता है। यानी यहाँ पे जो सीट का अरेंजमेंट होगा, जिसके ऊपर वाल्व हमारा बैठते हैं, वो हमारी 45 डिग्री की होती है। उसके नीचे देखेंगे, ये हमारा स्टेम है। इसी स्टेम के ऊपर हमारी स्प्रिंग माउंटेड होती है, जो कि इसको एक गाइड देती है, ये किस डायरेक्शन में मूव होगा। इसके नीचे हम देखेंगे, यहाँ पे हमारा स्प्रिंग रिटेनर लॉक स्क्रू है। इसी के ऊपर हमारी rocker arm माउंटेड होती है, जो इसको अप और डाउन मोशन देती है, जिसका प्रयोग इसको वॉल को हम ओपन और क्लोज करने में करते हैं। I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। Thank You.